बाध अनुमंदल अंतरगत सक्सोहरा पूर्वी पंचायत के सक्सोहरा बाजार में पहली बारिस से ही जलजमाओं के कारण अस्थानिय दुकंदारों को काफी परेसानियों का सामना करना पर रहा है। पहली बारिस से ही वहां के दुकांदारों के दुकान में पानी घुस जाने के कारण अस्थानिय दुकांदार का भी नाराज थे सनिवार के दिन हुई बारिस के कारण वहां स्वर्ण दुकान से लेकर कई दरजनों दुकान में बारिस का पानी घुस गया जिसके बाद दुकांदार अपनी दुकान से सामान निकालते दिखे महिने भर से यह जलजमाव की समस्या बनी है लेकिन इस पर बलोख के किसी भी अधिकारी की नजर नहीं परी है वहीं मुखिया सक्सोहरा पुर्वी के मुखिया के द्वारा भी इस पर कोई निरनाई नहीं लिया गया है वहीं जलजमाव की समस्या से कुछी दूरी पर मुखिया का घर होने के बाबजूद भी मुखिया के द्वारा किसी भी तरह से इसका संग्यान नहीं लिया गया वहीं आप देख रहे हैं इस बारिष के पानी में कई बच्चे असनान कर रहे हैं और कई दुकंदार अपने दुकानों के पास खरे हैं और उनके दुकान में हुई लाखों की छती को लेकर काफी नाराजगी है